हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे। स्वागत है बच्चों आप सभी का फिर से मेरे YouTube channel Jareda online classes में। बच्चों, आज हम सभी सॉल्व करेंगे हमारे विषय पर्यावरण अध्ययन, कक्षा पहली, कार्यपत्रक अठारह। आज का उपविषय है जानवरों की दुनिया पहली। तो बच्चों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी जल्दी से जाइए, लाल बटन दबाइए और सभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। बच्चों, पहला प्रश्न है, सही या गलत कथन का चयन कीजिए। गाय एक घरेलू जानवर है तो बच्चों ये बिल्कुल सही है। कुत्ता एक पालतू जानवर है, बच्चों ये भी बिल्कुल सही है। शेर एक जंगली जानवर है, बच्चों ये भी बिल्कुल सही है। हाथी एक पालतू जानवर है, बच्चों ये गलत है, ये जंगली जानवर है। जिराफ एक घरेलू जानवर है, बच्चों ये भी गलत है, जिराफ हमारा जंगली जानवर है। ठीक है, अगला है बिल्ली एक जंगली जानवर है, तो क्या बच्चों बिल्ली जंगली जानवर है? तो बच्चों बिल्ली जंगली जानवर नहीं है। भैंस एक घरेलू जानवर है, तो बच्चों ये बिल्कुल सही है, भैंस को हम पालते हैं तो ये घरेलू जानवर है। ठीक है, इसे हम पालतू बोल सकते हैं। ठीक है, अगला है बच्चों बाघ एक घरेलू जानवर है, तो बच्चों ये गलत है, बाघ घरेलू जानवर नहीं है। अगला है बच्चों चित्र देखकर पक्षी को पहचानिए। तो बच्चों पहला चित्र है तोता, दूसरा है कौआ, तीसरी है बच्चों गौरैया, चौथा है बच्चों मोर, फिर है बच्चों कबूतर और ये है चील। अगला है बच्चों मिलान कीजिए, टिड्डा, मच्छर, चींटी, तितली और मक्खी। तो बच्चों इनको इनके नामों से चित्र को मिलान करना है। अगला है बच्चों जीवन कौशल ध्वनि प्रदूषण। ध्वनियाँ हमारे चारों ओर है, किसी भी अवांछित ध्वनि की शोर को आ, को शोर कहा जाता है। जब भी अवांछित आवाज़ें बहुत तेज़ हो जाती है या बहुत लंबे समय तक चलती है तो वे ध्वनि प्रदूषण का रूप ले लेती है। ध्वनि प्रदूषण प्रदूषण का अदृश्य रूप है बच्चों, इसे हम देख नहीं सकते। ठीक है। ओह, मेरे कानों में दर्द हो रहा है, क्या आपने कभी ऐसा महसूस किया है? ये ध्वनि प्रदूषण के कारण हो ही होता है। यह श्रवण शक्ति कमज़ोर करना, नींद की कमी, सिरदर्द आदि जैसी स्वास्थ्य समस्याएं पैदा कर सकता है। चित्रों को देखें और उन स्थानों की पहचान करें जहां ध्वनि प्रदूषण मौजूद हो सकता है। तो देखिए बच्चों कौन कौन से चित्र में ध्वनि प्रदूषण हो रहा है। पहली में, तीसरी में, चौथी में और पांचवी में, इन सभी में ध्वनि प्रदूषण मौजूद है। अगला है बच्चों संस्कार शाला, छोटी छोटी पर बड़ी बातें। मन के हारे हारे है, है मन के जीते जीत। खाना पीना मौसमी फलों जैसे सिंगाड़ा, लाल बेल, मौसमी, सेब तथा संतरा इत्यादि को नियमित रूप से आहार में शामिल करें। गतिविधि जिस प्रकार गेहूं को पीसकर आटा बनाया जाता है, उसी प्रकार कई अन्य चीज़ों को पीसकर भी आटा बनाया जाता है। अतः अपने माता पिता की सहायता से पता करें और सूची तैयार करें कि आटा किस किस चीज़ से बनता है और आपकी रसोई में कौन कौन सा आटा आप उपयोग करते हैं। ठीक है बच्चों, ये गतिविधि आप सभी को करनी है। खेल आज लड़के मम्मी के काम में सहायता करेंगे तथा लड़कियां पापा के काम में सहायता करेंगी। फिर इसी काम को खेल खेलते हुए करें। दैनिक दिनचर्या निम्नलिखित आदतों को अपनी दिनचर्या में शामिल करें। अपने माता पिता का अभिवादन करके अपने दिन की शुरुआत करें। अपने दांतों को दिन में दो बार ब्रश करें, प्रतिदिन स्नान करें, खूब पानी पिए और संतुलित आहार लें। अपने चेहरे को छूने से बचें और अपने हाथों को बार बार धोएं। अपना गृह कार्य समय पर पूरा करें। तो बच्चों, इस तरह से आप सभी को अपनी WORKSHEET को हल करना है। उम्मीद करती हूँ बच्चों आप सभी को अच्छे से समझ में आया होगा। बच्चों, अगर आप सभी को वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक बटन दबा करके सभी वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें और नीचे दिए कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट ज़रूर लिखकर बताएं बच्चों कि आप सभी को वीडियो कैसा लगा। और बच्चों, जिन्होंने भी अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, जल्दी से जाइए लाल बटन दबाइए और सभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलिए। आप सभी बच्चों का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।